हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज हम कमीज़ की साइड की कटिंग करेंगे, जिसके लिए आपको पूरा इसका डिटेल बताएंगे कि आपको किस तरीके से इसकी सिलाई है वो सही तरीके से कर सकते हैं। कई बार हमारी फिटिंग है वो प्रॉपर सही नहीं आती है, तो प्रॉपर फिटिंग का कारण यही होता है क्योंकि आप उसे सही तरीके से सिलाई नहीं लगाते हैं। आप पलोई वगैरह भी सही तरीके से डाल लेते हैं, पर फिर भी कई बार क्या होता है फिटिंग नहीं आती है। हम जहाँ से kameez ki fitting डालना चाहते हैं तो कोशिश करते हैं कि हमारी फिटिंग बिल्कुल फिट आए। इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए जो नॉर्मल लोग होते हैं, जो बहुत ज़्यादा भारी नहीं होते हैं, पतले ही लोग होते हैं, उनके लिए तो आप नॉर्मल सिलाई लगा सकते हैं। और जो ज़्यादा बड़े होते हैं, जो भारी लोग होते हैं, थोड़े मोटे होते हैं, उसके लिए आपको क्या करना है, जहाँ से आधा इंच कुछ इस तरीके से गुलाई देनी है आपको, क्योंकि ज़्यादा भारी होने के कारण जहाँ पे है आपको बहुत ज़्यादा खिंचाव आने लग जाता है सूट में। और जहाँ से आपको क्या करना है, नॉर्मल सिलाई लगाते हैं, जहाँ से आपको आधा इंच कुछ इस तरीके से बाहर की साइड गुलाई देनी है उसको। जो नॉर्मल लोग होते हैं उनको सेम ही आप सीधी सिलाई लगा सकते हैं, कोई ज़्यादा गुलाई देने की ज़रूरत नहीं है उसको। तो जहाँ से आपको क्या करना है, अगर जो पतले लोग हैं तो उसको आप ये सिलाई है वो अंदर की तरफ लेकर जाएंगे, और जो नॉर्मल है भारी वज़न वाले हैं उसके आप सीधी ही सिलाई लगा सकते हैं, क्योंकि जो पतले लोग होते हैं उनके पेट में, कई लोगों का क्या होता है, पेट अंदर की साइड होता है और बहुत ज़्यादा पतले होने के कारण suit की fitting नहीं आती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, उसे सिलाई को थोड़ा अंदर की तरफ रखना है, नीचे से पेट की तरफ से। तो अब हम करेंगे इसकी साइड की सिलाई। तो आप इसको नॉर्मल तरीके से भी, अगर आप नॉर्मल इंसान के लिए बना रहे हैं तो आप सिंपल ही इसको गुलाई देते हुए सिलाई कर सकते हैं। अगर थोड़ा मोटे लोगों के लिए बना रहे हैं तो आपको सिलाई थोड़ा बाहर की तरफ ऊपर से लगानी होती है। अगर आप मेरी वीडियो पे नए हैं मेरे चैनल पे, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, लाइक शेयर एंड कमेंट करके हमें बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। तो जहाँ से आपको क्या करना है कि ये सिलाई लगाने के बाद में आप एक ही सिलाई लगाकर छोड़ देते हैं, या फिर दो सिलाई लगाते हैं तो आप उनके ऊपर ही सिलाई लगा लेते हो। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि आपको एक सिलाई के ऊपर दो सिलाई नहीं लगानी होती है, क्योंकि इस सिलाई के लिए आपको और इस सिलाई को आपको मशीन का एक पैर छोड़ते हुए ही लगानी है जहाँ से।
तो जो अपने निशान के ऊपर लगाई थी उसके साथ में ही बाहर की तरफ उसे कुछ इस तरीके से लगाएंगे। और जहाँ से लगाने के बाद में आपको क्या करना है कि जहाँ से बीच में से आपको जगह छोड़नी है, मशीन का एक पैर पैर आप चाहे तो आधा इंच भी छोड़ सकते हैं। तो जहाँ से आपको सिंपल ये सिलाई है बिल्कुल जहाँ पे रखनी है, इसके साथ ही मिलानी है इस सिलाई को, और ऊपर की साइड भी उसी तरीके से ही मिलानी है इसको। सो दूसरी साइड करेंगे अब हम इसकी।